प्रिसनेता सचन पाइलिट ने पंजाब के मांसा में सिदू मुसेवाला के परजनों से मुलाकात की मुसेवाला के परिवार से मिलने के बाद सचन पाइलिट ने मीडिया से मुखातिब होते हुए कहा कि पंजाब में नरसाहार का जो भयानक करम चल रहा है इसको रोकना पड़ेगा पंजाब और पंजाबियों और इस देश को हमेशा फक्र रहा है पंजाब के लोगों ने बहुत लंबे समय तक आतंक के साए में जीवन काटा है हम नहीं चाहते कि किसी भी कीमत पर वो परिस्तती यहां दोबारा पैदा हो बड़ा खौफना की हाथसा हुआ है और मैं समझता हूँ कि यह लगातार नरसिंगार का जो भयानक करम चल रहा है पंजाब के अंदर इसको रोकना पड़ेगा इस परकार की वारदार जो कुछ दिन पहले हुई हमारे नौजवान साथी बहुत ही लोग भी हमारे कायक थे पार्टी की निता थे जिस पकार से उनकी हत्या की गई और जिस तरह एक खौफ का माहूर पैदा करने की कोशिश की जारी पंजाब के अंदर पंजाब और पंजाबियों के उपर इस देश को हमेशा फकर रहा है हमारे देश का माता है इसकी मिट्टी में वीरता है और पंजाब के लोगों ने बहुत लंबे समय तक आतंके साए में जीवन काटा है